सगालकुन सेवा जोहार। तो चलिए सगाजान, आज जानने वाले हैं गोंडी भाषा में घरेलू सामानों के नाम। Household goods names in Gondi language, अर्थात घरेलू सामान, और इंग्लिश में उसका होगा Household goods. आलमारी अर्थात अलमारी, और इंग्लिश में इसका होगा अलमीरा। कंवरिया अर्थात अलमारी दीवार में, और इंग्लिश में इसका होगा कपबोर्ड। सहकी अर्थात ओखली, और इंग्लिश में इसका होगा मॉर्टर। लोहा अर्थात इस्त्री, इंग्लिश में इसका होगा आयरन। नियार अर्थात अर्थात ईंधन, और इंग्लिश में इसका होगा फ्यूल। कड़ाही अर्थात कड़ाही, और इंग्लिश में इसका होगा कॉल्ड्रन। करछिली अर्थात करछुल, और इंग्लिश में इसका होगा लेडल। पीपा अर्थात कनस्तर, और इंग्लिश में इसका होगा कैनिस्टर। ककई अर्थात कंघी, और इंग्लिश में इसका होगा कॉम्ब। कुर्सी अर्थात कुर्सी, और इंग्लिश में इसका होगा चेयर। खोबर अर्थात कांटा, और इंग्लिश में इसका होगा फ्रॉक। कसैनड़ी अर्थात गगरा, और इंग्लिश में इसका होगा जार। चपोटी या चौकी अर्थात चकला, और इंग्लिश में इसका होगा पेस्ट्री बोर्ड। चटाई, चटाई अर्थात चटाई, और इंग्लिश में इसका होगा मैट। चटवा अर्थात चम्मच, और इंग्लिश में इसका होगा स्पून। छन्ना अर्थात चलनी, और इंग्लिश में इसका होगा सीव। चद्दर अर्थात चादर, और इंग्लिश में इसका होगा बेडशीट। कुंजी अर्थात चाबी, और इंग्लिश में इसका होगा की। कट्टुल अर्थात चारपाई, और इंग्लिश में इसका होगा कॉट। चिमिटा अर्थात या चमीटा, और हिंदी में इसका होगा चिमटा, और इंग्लिश में इसका होगा टोंग। भोपका अर्थात चिमनी, और इंग्लिश में इसका होगा चिमनी। सुदौली अर्थात चूल्हा, और इंग्लिश में इसका होगा स्टोव। सुदैली बिजली का अर्थात चूल्हा बिजली का, और इंग्लिश में इसका होगा इलेक्ट्रिक स्टोव। सूटी अर्थात छड़ी, सूटी ये छत्तीसगढ़ी में आज भी चलता है, सूटी करके बोलते हैं, और हिंदी में इसका होगा छड़ी, और इंग्लिश में इसका होगा स्टिक। छत्ता या छत छत छतरी, ये भाषा भी अभी विलुप्त नहीं हुआ है, छत्ता या छतरी जो है, और हिंदी में इसका होगा छाता, और इंग्लिश में इसका होगा अम्ब्रेला। संदूक, पेटी, अर्थात छोटा बॉक्स, अटैच केस। मोकरा जाल अर्थात जाला, कॉबवेब। सदैली जाल अर्थात चूल्हे का जाल और इंग्लिश में इसका होगा ग्रेट। झूला अर्थात झूला और इंग्लिश में इसका होगा स्विंग। झबला या टुकना अर्थात टोकरी और इंग्लिश में इसका होगा बास्केट। डब्बा अर्थात डिब्बा और इंग्लिश में इसका होगा बॉक्स। डोंगी अर्थात डोंगा और इंग्लिश में इसका होगा बाउल। मुड़ोसा अर्थात तकिया और इंग्लिश में इसका होगा पिलो। मुड़ोसा तफरिया अर्थात तकिए का गिलाफ और इंग्लिश में इसका होगा पिलो कवर। तखरी अर्थात तराजू और इंग्लिश में इसका होगा बैलेंस। तार अर्थात तार और इंग्लिश में इसका होगा वायर। तारा अर्थात ताला और इंग्लिश में इसका होगा लॉक। तिजोड़ी अर्थात तिजोरी और इंग्लिश में इसका होगा सेफ। जगरा अर्थात तंदूर और इंग्लिश में इसका होगा ओवन। टठिया अर्थात थाली और इंग्लिश में इसका होगा प्लेट। आरसा या आईना अर्थात दर्पण, इंग्लिश में इसका होगा मिरर। माचिस दिया सिलाई का डिब्बा अर्थात मैच बॉक्स। कड़िया या फिर काड़ी दिया सलाई की तीली अर्थात इंग्लिश में इसका होगा मैच स्टिक। पल का कोच्चे अर्थात दंत खोदनी और इंग्लिश में इसका होगा टूथपिक। पल घिसे किए अर्थात दंत मंजन और इंग्लिश में इसका होगा टूथ पाउडर। सूतो अर्थात धागा, ये आज भी बोला जाता है छत्तीसगढ़ी में, क्योंकि छत्तीसगढ़ी और गोंडी का बहुत शब्द जो है वो आपस में एक दूसरे से संबंध रखते हैं और वही है गोंडी भाषा जिसे आज छत्तीसगढ़ी में भुला दिया जा रहा है। सूतो, सूत बोलते हैं, सूत धागा अर्थात इंग्लिश में होगा थ्रेड। तकत अर्थात पलंग और इंग्लिश में इसका होगा बेड, बेड। डोल अर्थात पालकी, इंग्लिश में इसका होगा प्लानक्विन। काल का घीसे किए अर्थात पायदान और इंग्लिश में इसका होगा डोरमेट। तुह तुहके किए अर्थात पीकदान और इंग्लिश में इसका होगा स्पिटून। कब्बसी अर्थात प्याला और इंग्लिश में इसका होगा कप। पुंगार दस्से अर्थात फूलदान और इंग्लिश में इसका होगा फ्लावर वेसे।
गाड़ा अर्थात बच्चों की गाड़ी और इंग्लिश में इसका होगा पेरम्बुलेटर। बर्तन अर्थात बर्तन और इंग्लिश में इसका होगा पॉट। गोदाम अर्थात बटन और इंग्लिश में इसका होगा बटन। बाल्टी अर्थात बाल्टी और इंग्लिश में इसका होगा बकेट। कुची अर्थात बुरुश और इंग्लिश में इसका होगा ब्रश। बेलना अर्थात बेलन और इंग्लिश में इसका होगा रोलिंग पिन। बोतल अर्थात बोतल और इंग्लिश में इसका होगा बॉटल। कट्टी या फिर बोरा, कट्टा भी बोलते हैं छत्तीसगढ़ी में, और इसका इंग्लिश में होगा सैक। मथानी या फिर मथानी अर्थात मथनी और इंग्लिश में इसका होगा चर्नर। मट्टीनी अर्थात मिट्टी का तेल और इंग्लिश में इसका होगा केरोसिन। उस्काल या फिर मूसर अर्थात मूसली और इंग्लिश में इसका होगा पिस्टल। टेबिल अर्थात मेज और इंग्लिश में इसका होगा टेबल। मोमबत्ती अर्थात मोमबत्ती और इंग्लिश में इसका होगा कैंडल। परसे आतल टठिया अर्थात थारी, इंग्लिश में इसका होगा डिश। कथरी अर्थात रजाई <clears throat> और इंग्लिश में इसका होगा क्विल्ट। गेर <clears throat> गेरवा अर्थात रस्सा और इंग्लिश में इसका होगा रोप। डोरी अर्थात रस्सी और इंग्लिश में इसका होगा स्ट्रिंग। राखड़ अर्थात राख, इंग्लिश में इसका होगा एस। पेन अर्थात लेखनी, इंग्लिश में इसका होगा पेन। कंडील अर्थात लैंप और इंग्लिश में इसका होगा लैंप। चरू अर्थात लोटा और इंग्लिश में इसका होगा बाउल। अड़गिनी अर्थात टांगने की अलमारी और इंग्लिश में इसका होगा वार्डरोब। पेटी अर्थात संदूक और इंग्लिश में इसका होगा बॉक्स। सरोता अर्थात सरोता और इंग्लिश में इसका होगा नट क्रैकर। साबुन अर्थात साबुन और इंग्लिश में इसका होगा सोप। साबुन दस्ते अर्थात साबुनदानी और इंग्लिश में इसका होगा सोप केस। डोलची अर्थात सिंगारदान और इंग्लिश में इसका होगा कास्केट। सूजी अर्थात सुई और इंग्लिश में इसका होगा नीडल। चिल्लुम अर्थात हुक्का और इंग्लिश में इसका होगा हबल बबल।
वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, क्योंकि आपका लाइक हमारे लिए प्रेरणा का काम करता है सगाजन। और वीडियो को अपने परिवार, सगाजन और मित्र के साथ शेयर जरूर करें और नीचे कमेंट कर बताएं कि आपको किस प्रकार के वीडियोस चाहिए और अपना सुझाव जरूर दें। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो ऐसी वीडियो देखने और सीखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल Koytur Technology को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकॉन बटन को दबा दीजिए ताकि हमारे नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन अर्थात सूचना आप तक पहुंच पाए। इसी तरह की हमारी गोंडी भाषी Gondi भाषा लिपि से संबंधित नई नई जानकारी आपको मिलती रहेगी। Koytur Technology YouTube channel में आप सभी निरंतर जुड़े रहे एवं हमारी गोंडी भाषा लिपि को सीखने और सिखाने की कोशिश करते रहे। सेवा जोहार, पुरूड़ जोहार, गोटुल जोहार सगाजन।